आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए प्रश्न दिया हुआ है कि एक धातु के ऑक्साइड के दशमलव सात नौ छह ग्राम को शुष्क हाइड्रोजन की धारा में गर्म करने पर दशमलव एक आठ ग्राम जल प्राप्त होता है, तो धातु के तुल्यांकी भार की गणना कीजिए। यानी कि हमें जो धातु का तुल्यांकी भार है उसकी हमें गणना करने के लिए बोला गया है। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि हमारा जो जल है, ठीक है, तो जल जो कि इसका हम बात करें जिसका हमारा जो है अणुसूत्र होता है, क्या अणुसूत्र जिसका होता है एच टू ओ, ठीक है, तो ये हमारा एच टू ओ जिसका होता है अणुसूत्र। तो हम एच टू ओ जो कि है इसका अगर हम अणुभार की बात करें, ठीक है, अणुभार, अणुभार ये एच टू ओ किसका अणुसूत्र, ये एच टू ओ का क्या नाम है, ये हमारा हाइड्रोजन जो कि, ठीक है, तो ये हमारा बात करें इसका जो अणुभार होगा वो अगर हम निकालें तो देखिए हमारे दो एच यानी कि आ जाएगा दो गुणे में एक, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह, ठीक है, तो ये आ गया। यहाँ से देखिए आ जाएगा हमारा दो प्लस सोलह, ठीक है, बराबर ये आ जाएगा यहाँ पे हमारा अट्ठारह ग्राम प्रति मोल, ठीक है, ये हो जाएगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पे कि हमारा जो 18 ग्राम जल है इसमें हम बात करें कि कितना ऑक्सीजन उपस्थित है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसीलिए हमने ब्रैकेट में अलग-अलग किया है कि यहाँ पे हमारा जो ऑक्सीजन देखिए कितना है, 16 ग्राम है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो हमारा जल का अणुभार जो कि हमने निकाला एक मोल के लिए बात करें 18 ग्राम निकला, तो इस 18 ग्राम, इस 18 ग्राम जल में, ठीक है, इस 18 ग्राम जल में उपस्थित, उपस्थित जो हमारा ऑक्सीजन है उसकी मात्रा क्या है, ऑक्सीजन हमारा कितना है जो कि हमारा है 16 ग्राम, ठीक है, इतना हमारा जो है ऑक्सीजन है। यानी कि अब अगर हम बात करें प्रश्न में जो हमें दिया है दशमलव एक आठ ग्राम जल प्राप्त होता है किससे, तो हम अगर देखें कि हमारा जो दशमलव एक आठ ग्राम जल की अगर बात करें तो जल में उपस्थित, उपस्थित जो हमारा ऑक्सीजन है, ठीक है, उपस्थित ऑक्सीजन, ऑक्सीजन वो देखिए जो कि आ जाएगी हमारा 16 ग्राम बटे में किस, 16 ग्राम किसमें है, 18 ग्राम में, तो हमारा बटे में 18 ग्राम किसके लिए, दशमलव, दशमलव एक आठ ग्राम के लिए, ठीक है। तो देखिए ग्राम से ग्राम कैंसिल, ये आ जाएगा देखिए निकल कर हमारा 16 गुणे में दशमलव एक आठ बटे में हमारा जो है अट्ठारह। ये देखिए कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा निकल कर हमारा देखिए दो दशमलव आठ आठ बटे में हमारा अट्ठारह, ठीक है, ये हो जाएगा देखिए निकल के आ जाएगा दशमलव एक छः ग्राम, ठीक है, ये हो जाएगा। तो अब अगर हम बात करें कि जो हमारा धातु का भार हम अगर देखें, क्योंकि ये हमें ऑक्सीजन का भार हमें निकल के आ गया, ठीक है, तो अब अगर हम बात करें कि हमारा जो ऑक्साइड का भार इस यहाँ पे देखिए दिया है कि एक धातु के ऑक्साइड का भार ये हमारा है, ठीक है, तो हम ऑक्साइड में अगर ऑक्सीजन को घटा दें तो हमारा जो धातु है उसका भार आ जाएगा, ठीक है, तो यानी कि हमारा जो धातु है, धातु का भार अगर हमें निकालना है तो हम देखिए क्या करेंगे, ऑक्साइड का भार, ऑक्साइड, ऑक्साइड का भार में से, में से माइनस क्या करेंगे हम, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का भार, ठीक है। तो देखिए यहाँ से ये जो कि आ जाएगा बराबर, देखिए ये आ जाएगा क्या, दशमलव सात नौ छः माइनस दशमलव एक छः, देखिए माइनस कर लेंगे, ये आ जाएगा धातु का भार निकलकर हमारा दशमलव छः तीन छः ग्राम, ठीक है, ये आ जाएगा। चलिए ये हमारा ऑक्सीजन, ये हमारा धातु का भार हो गया। अब देखिए अब हमें पता है कि हमारा जो वेट यानी कि भार जो कि है ये समानुपाती तुल्यांकी भार के होता है, यानी कि अगर हम देखें कि हमारा जो धातु का भार है वो हमारा बटे में हमारा जो ऑक्सीजन का भार है, ठीक है, ऑक्सीजन का जो भार है वो हमारा बराबर किसके होगा, जो हमारा धा-, इसका जो धातु का तुल्यांकी भार, ठीक है, ई हमारा क्या तुल्यांकी भार बटे में हमारा जो ऑक्सीजन का तुल्यांकी भार के, तो यहाँ पे हम सारा वैल्यू रख देते हैं, तो यहाँ से हमारा जो है इसका जो कि मा-, तुल्यांकी भार निकल के आ जाएगा धातु के लिए, ठीक है। इसके पहले हम देख लेते हैं जो तुल्यांकी भार क्या होगा। तो देखिए तुल्यांकी भार हमारा होता है परमाणु भार, ठीक है, परमाणु भार बटे में हमारा जो है बात करें संयोजकता, यानी कि यहाँ पे हमारा जो ऑक्सीजन है जो कि हमारा ओ टू माइनस इस फॉर्म में होगा, टू माइनस हमारा, यानी कि इस पे दो चार्ज जो कि दो माइनस चार्ज, यानी कि इस पे जो कि तुल्यांकी भार बटे में हमारा जो कि इस पे चार्ज की बात करें जो कि यहाँ पे हमारा दो हो जाएगा ऑक्सीजन के केस में, ठीक है। तो यहाँ से देखिए यहाँ पे हम सारा मान रख लेते हैं, धातु का जो कि भार कितना निकला है दशमलव छः तीन छः बटे में ऑक्सीजन का भार कितना है दशमलव एक छः बराबर धातु का तुल्यांकी भार हमें निकालना है, ठीक है, बटे में ऑक्सीजन का बात करें इसका परमाणु भार सोलह बटे में देखिए इसका चार्ज जो कि दो है, ठीक है, तो ये आ जाएगा। और यहाँ से अगर हम देखें कि हमारा जो धातु का तुल्यांकी भार हमें निकालना है वो देखिए आ जाएगा बराबर हमारा जो है दशमलव छः तीन छः गुणे में इसको ऊपर भेजेंगे आ जाएगा देखिए निकल कर आठ बटे में ये हमारा दशमलव एक छः, ठीक है, ये आ जाएगा देखिए इकतीस दशमलव आठ जो कि हमारा निकल कर, ठीक है, तो यहाँ से देखिए ये हमारा जो कि कितना निकल के आ जाएगा इकतीस दशमलव आठ जो कि यहाँ पर हमारा इसका तुल्यांकी भार आ जाएगा, ठीक है।
इसको अगर आप हल कर तो करते हो तो ये निकल के आएगा, देखिए हमारा five point zero eight eight बटे में हमारा जो है दशमलव एक छः, इसको हम भाग दे देंगे तो ये आ जाएगा इकतीस दशमलव आठ, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा जो धातु का तुल्यांकी भार है वो निकल के आ गया इकतीस दशमलव आठ, तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।